आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, South Korea में बहुत कुछ हो रहा है। कल तो मैंने आपको बस एक मोटा मोटी तौर पे बताया था कि आखिरकार South Korea में चल क्या रहा है, लेकिन आज मैं आपको टाइम्स ऑफ इंडिया का अच्छा ये एक आर्टिकल है, एक एक चीज मैं बताऊंगा कि आखिरकार ये क्या हो गया है। देखो, चाणक्य कहते हैं कि सबसे खतरनाक चीज होती है इस दुनिया में धोखा, और राजा ऐसा होना चाहिए कि तो उसकी आर्मी स्ट्रांग होनी चाहिए और राजा पब्लिक का ट्रस्ट जीते। ये सब मैंने how to conquer the world में बताया था। आज मैं फ्लो स्टेट पे बात करूंगा, द आर्ट ऑफ लर्निंग। मजा आ जाएगी दोस्तों, आप इस कोर्स में आ जाइए, क्योंकि आपको ज्योग्राफी, हिस्ट्री, साइंस सबकी नॉलेज मैं दे रहा हूँ। दो दो ढाई ढाई घंटे के मैं लेक्चर ले रहा हूँ, एक एक वर्ष मैं तकरीबन आधे आधे घंटे में समझा रहा हूँ, तो बहुत आपको अच्छा लगेगा। ओके, तो सबसे पहली बात यह है कि ये जो South Korea आप देख रहे हैं, ये पूरा कोरियन पेनिनसुला, अब हम सबको पता है कि कोरियन पेनिनसुला जो है उसका खुद की आइडेंटिटी कभी थी नहीं। वो कभी चाइना के पास था, कभी जापान के पास रहा, और उन्नीस सौ तिरपन में दो कोरिया बट गए। हालांकि वही बात है कि जैसे भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश सब एक ही लोग हैं, बटे हुए हैं। देखिए, बांग्लादेश और पाकिस्तान को तो कभी भारत से अलग होना ही नहीं चाहिए था। कुछ देशों को कभी अलग नहीं होना चाहिए, रशिया यूक्रेन को कभी अलग नहीं होना चाहिए, है ना, कोरिया को कभी अलग नहीं होना चाहिए। Koreans are very very talented. और देखिए, ऐसे लोगों को हम, हम क्या कहते हैं कि भलाई के लिए यूज करते हैं। जापान आज पूरी दुनिया में अपने प्रोडक्ट से धूम मचा रहा है, नई नई इन्वेंशन से दवाइयां आ रही है और अच्छा है ये लोगों के लिए। Koreans they are very very disciplined and talented. तो हमको ये समझना पड़ेगा कि जो ये पूरा का पूरा कोरियन पेनिनसुला है ना, अभी ये साउथ को, South Korea और नॉर्थ कोरिया में बटा हुआ है। और ये उन्नीस सौ पचास से लेकर उन्नीस सौ तिरपन तक जो पूरा वॉर चला, नॉर्थ कोरिया में चाइना का हस्तक्षेप है और South Korea में हम सबको पता है अमेरिका का हस्तक्षेप है। अपनी सब थाड और बाकी बहुत सारी मिसाइलें जो है यहाँ पे तैनात कर रखी हैं, बेसेस भी बनाए हुए हैं। तो भैया अब क्या हुआ? अब कुछ ऐसा हुआ कि जो देश अपने आप को जय हो डेमोक्रेसी, उसके यहां प्रेसिडेंट यून सुक देओल, मतलब योल है ना, इमरजेंसी ही लगा दी, मार्शल लॉ लगा दिया। ये कभी किसी ने नहीं सोचा था। और उसके बाद अजीबोगरीब, मतलब सारी पुलिस आ गई, आर्मी आ गई, पार्लियामेंट में आर्मी घुस गई, बहुत खतरनाक सीन्स। हालांकि स्ट्रीट पे उतना खास बहुत ज्यादा नहीं पड़ा फर्क, लेकिन डेंजरस है। तो चलिए, यहां पे टाइम्स ऑफ इंडिया ने बेसिकली सैमुअल केम है जो प्रेसिडेंट है Centre for Asia Leadership in Seoul, and it is Seoul is the capital of South Korea, तो उनसे कुछ सवाल पूछे हैं। तो पहला सवाल, और इन सवालों से ही आपको पूरी सिचुएशन पता चल जाएगी कि आखिरकार प्रेसिडेंट यून ने मार्शल लॉ डिक्लेयर किया क्यों। देखिए, प्रेसिडेंट यून जो है वो बहुत अच्छे लीडर नहीं है। अभी नए नए बने हैं दो साल पहले, और प्रेसिडेंशियल टर्म है, पांच साल तक चलेगा, same parliamentary form of government, तो प्रेसिडेंट है, प्रधानमंत्री है। अब ये जो महाशय हैं, इनके, इनको लेकर ना इमेज बहुत खराब है। पहली बात, ये एक लॉयर रहे हैं, वहां पे सब कुछ स्ट्रक्चर्ड है, इनको आदत है बहस करने की, लेकिन पॉलिटिक्स एक बिल्कुल ही अलग चीज होती है। कई बार जब आप प्रोफेशन में होते हो, जैसे संजय दत्त, अमिताभ बच्चन या गोविंदा या बहुत सारे कुछ खिलाड़ी भी थे पॉलिटिक्स में, वो चल नहीं पाए क्योंकि खेल अलग है, पॉलिटिक्स अलग है। तो जो आप प्रोफेशन में होते हो और जो आप एक्चुअल में करते हो वो अलग है। टीचर्स और लॉयर्स, यही दो जो है वो ज्यादातर पॉलिटिशियंस बनते हैं, आप देख लीजिए चाहे तो, ठीक है। ज्यादातर लॉयर्स, क्योंकि तो कानून की समझ है, जिसको कानून की समझ है उसको देश की भी समझ होगी, तो ये काफी ज्यादा सिंक्रोनाइज्ड होता है। लेकिन जैसे पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स जहां पे डेमोक्रेसी होती है ना, वहां इतना आसान नहीं होता है। आप नरेंद्र मोदी को सल्यूट करिए, आप राहुल गांधी को सल्यूट करिए, बिल्कुल। ये जितने भी शरद पवार हो गए, एकनाथ शिंदे हो गए, देवेंद्र फडणवीस हो गए, उद्धव ठाकरे हो गए, मनोहर लाल खट्टर, शिवराज सिंह चौहान, इनको क्यों सल्यूट करिए? क्योंकि आपको डेमोक्रेसी में सबको साथ लेके चलना है और हर कोई आप साथ में चल रहे हो और हर किसी के अपने अपने एम्बिशन है। आपको नहीं पता कब कॉल पलटी मार ले। अब या तो आप डेमोक्रेसी खत्म कर दो, लेकिन यही जरूरी है डेमोक्रेसी के लिए, क्योंकि वो जनता की आवाज है। भले ही उनमें लालच है कुर्सी का, लेकिन वो लालच जनता ने दिया है। एग्जाम्पल के तौर पे कि अगर बीजेपी कोई ऐसा लॉ लाती है तो कांग्रेस या बाकी इंडिया अलायंस उसको अपोज करेगा, क्योंकि लोग अपोज कर रहे हैं और लोग अपोज कर रहे हैं तो उनको सीटें मिलेंगी। तो ये अच्छा है, ठीक है, जैसा भी हो रहा है डेमोक्रेसी इज गुड. लेकिन जब आप उसको तोड़ने पे उतारू हो जाए तो अब या तो आप में अटल बिहारी वाजपेयी जैसी कला हो कि तेरह के तेरह आप लीडर्स को साथ में लेके चले, वैसी कला आपके अंदर है नहीं, तो फिर आप क्या करेंगे? आपका झगड़ा होगा, और अगर झगड़ा होगा आपकी चलेगी नहीं। South Korea में यही हो रहा है। South Korea में सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक तरफ और प्रेसिडेंट एक तरफ। इनकी बीवी जो है उन पे बहुत ज्यादा चार्जेस लगे हैं, इनके ऊपर करप्शन चार्जेस लगे हुए हैं। ये कहते हैं कि मैं ही सही हूं, बाकी सारी की सारी ऑपोजिशन पार्टी जो है वो सब के सब इविल है। तो इसीलिए, और इनको कई बार निकालने की कोशिश भी की जा चुकी है। आर्टिकल 77 में क्लॉज 5, नेशनल असेंबली अगर मार्शल लॉ के खिलाफ वोट कर दे तो आप कुछ नहीं कर सकते। यही तो बात है ना भाई। मैं एडवोकेट करता हूं कि सारे देशों में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी होनी चाहिए। आज फ्रांस में देखिए क्या हुआ, फ्रांस में सरकार गिर गई, वहां पे सेमी प्रेसिडेंशियल फिफ्थ रिपब्लिक है फ्रांस, उन्नीस सौ अट्ठावन में उनका नया संविधान बना जिसमें प्रेसिडेंट को थोड़ी सी ज्यादा ताकत दी। लेकिन पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी इसलिए इतनी जरूरी है, प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। अमेरिका में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी तो कैसी भी अच्छी है, बट पार्लियामेंट में आप निरंकुश नहीं होते हो, आपकी औकात यहां पे दिखा देते हैं हर कोई। एक कहते हैं ना कलेक्टिव कॉन्साइंस होता है, और कलेक्टिव कॉन्साइंस ज्यादातर समय सही ही होता है, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ, अब इसमें सारे के सारे मेंबर्स जो है वो भागे एक सौ इक्यानवे के करीब। जैसे ही इमरजेंसी मार्शल लॉ लगा, आर्टिकल 5 का क्लॉज, क्लॉज 5 आर्टिकल 77 का यूज किया कि तुरंत भागो नेशनल असेंबली में एक मोशन पास करो, और अगर मेजॉरिटी वोट कर दे तो खेल खत्म, और मेजॉरिटी ने वोट कर दिया तो इनकी लग गई, इनकी लंका लग गई, ये जो प्रेसिडेंट साहब है। अब मेजॉरिटी में वोट किया तो आपको मानना पड़ेगा, संविधान में आपके। भारत में भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट आया, इमरजेंसी की पावर यहाँ पे प्रधानमंत्री को दे दी, मतलब प्रेसिडेंट की थी और प्रेसिडेंट प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने चुन के भेजा, उसने इमरजेंसी लगा दी। फिर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट आया कि बेटा इमरजेंसी नहीं, साढ़े तीन तीन महीने में रिन्यू करो, और वो भी पार्लियामेंट के हाथ में है अब सब। तो भारत में इमरजेंसी टेक्निकली लग ही नहीं सकती अनटिल एंड अनलेस कोई बहुत आर्म्ड रिबेलियन है, वो पूरा सब वर्ड्स वर्ड सब चेंज किए, ठीक है। फर्जी में कोई इमरजेंसी नहीं लगा सकता क्योंकि सब परेशान हो गए थे उन्नीस सौ पचहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर तक। तो जनता पार्टी ने सबसे पहले फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट लेके आई कि इसको भैया इमरजेंसी, ये जो खतरनाक प्रोविजन होता है ना कि कोई भी एक आदमी का सनक गया तो मार्शल लॉ लगा दो, ऐसे नहीं चलेगा, है ना। तो अब क्या हुआ है कि ये क्या डोमेस्टिक पॉलिटिकल राइवलरी है, बिल्कुल सही बात है जो मैंने आपको बताया कि इनके एडमिनिस्ट्रेशन पे ये पैसा बजट पास करना चाह रहे थे, रोक बार बार मोशन लाके रोक रहे थे, बहुत कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से ऑपोजिशन तो इनको इंपीच करने, अब इंपीच होंगे ये, हटाए जाएंगे ये, इंपीचमेंट का प्रोसेस जो है वो शुरू हो जाएगा। और ये डेमोक्रेसी है भाई, इंडिया की डेमोक्रेसी जिंदगी भर रहेगी, किसी के माइके लाल में दम नहीं है जो बोलते हैं ना संविधान खतरे में है, ये खतरे में है, वो खतरे में है, किसी की औकात नहीं है, माइके लाल में दम नहीं है जो भारत को एक अथॉरिटेरियन रिजीम की तरफ ले जाए, हो ही नहीं सकता ये। जिस दिन ये होगा ना लोग सड़कों पे आ जाएंगे। हालांकि भारत में एक अजीबोगरीब ट्रेंड देखा कि भारत थोड़ा डिक्टेटरशिप की तरह झुका है अभी जब सर्वे हुआ था, लेकिन अगर ऐसा होता है ना तो लोग हर कोई सड़क पे आ जाएगा, क्योंकि भारत ने ये बिल्ड किया है धीमे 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 धीमे। रशिया में हमेशा डेमोक्रेसी रहे, डेमो, डिक्टेटरशिप रहेगी, चाइना में हमेशा रहेगी, उनका कल्चर वैसा रहा है, लेकिन हम डेमोक्रेसी से ही हमने शुरुआत की है। South Korea की बात करें तो कोरिया में भी डेमोक्रेसी नहीं रही है, डेमोक्रेसी कोरिया के लिए एक नया कंसेप्ट है और ये आप भूल रहे हैं। यहां पे क्या है कि South Korea जो है वो एक फ्रेजाइल डेमोक्रेसी के रूप में अब सामने आ गया। आप ये बताइए कि जब डेमोक्रेटिक इंडेक्स होता है तो भारत की रैंक कहां होती है और इनकी रैंक देखिए आप, ये जो देश है बहुत ऊपर होती है। लेकिन South Korea में भाई देखिए एक इन्वेस्टमेंट जो होता है ना वो कहां होता है, जो एक स्टेबल कंट्री होती है। अभी अमेरिका में एक लेक्चर लिया है मैंने, वो अभी अपलोड होगा थोड़े दिन बाद, कि किस तरीके से जो अमेरिका है, अमेरिका में हर कोई इन्वेस्ट करता है। ऐसे ही जहां पे डेमोक्रेसी इकोनॉमी बढ़िया रहेगी वहां हर कोई इन्वेस्ट करेगा। कोरिया एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी है और अगर इन पे भट्टा लगा तो देख लीजिए 1.94% स्टॉक मार्केट गिरा है इनका। बिजनेस वाले नहीं देखेंगे ना, वो तो निकाल के ले जाएंगे पैसा, और पैसा नहीं आएगा तो आपका देश ही नहीं चल पाएगा। उसके बाद जो वही डेमोक्रेसी जो 1979 भाई पहली बार तब लगाया गया था, और अभी 1990s के बाद से डेमोक्रेसी रही है कोरिया में, बढ़िया तरीके से इलेक्शन होते हैं, पीसफुल ट्रांसफर ऑफ पावर होता है। लेकिन पूरी दुनिया में जो सोशियो इकोनॉमिक और डेमोक्रेटिक अचीवमेंट कोरिया भर भर के दिखाता है उसकी पोल खुल गई है।
South Korea पे ऐसा लग रहा है कि एक साथ बहुत सारी मुसीबतें आ गई हैं और चा-, चाइना और नॉर्थ कोरिया खुश है। भाई देखिए चाइना के लिए सही नहीं है ये, नॉर्थ कोरिया तो बहुत, किम जोंग उन तो चाहते ही है, आप प्रोपागेंडा फैलाएंगे, मिस इन्फॉर्मेशन देंगे, वो लोगों के खिलाफ हो सकता है कहिए भाई लोग अंदरूनी revolution. हम इतने समय से कह रहे हैं कि शायद, शायद South Korea एक दिन नॉर्थ कोरिया को टेक ओवर कर लेगा, लेकिन कहीं उल्टा ना हो जाए, नॉर्थ कोरिया कहीं South Korea को टेक ओवर ना कर ले, ऐसा होगा नहीं, मैं बता रहा हूं। चाइना भाई अब ट्रेड वॉर शुरू हो गया है, अमेरिका से चाइना का ट्रेड वॉर जो है वो शुरू है, और क्योंकि अमेरिका से चाइना का ट्रेड वॉर शुरू है तो अमेरिका चाइना जो है वो South Korea को अब लेवरेज करेगा, वहां पे वो सप्लाई बेस बनाएगा। और अगर ऐसा कोई, जैसे अभी आपने मार्शल लॉ ये सब हुआ, तो चाइना के लिए भी खतरा है, क्योंकि 59 कंट्रीज को डायरेक्टली वो इंपैक्ट करेगा। तो चाइना भी नहीं चाहता वहां पे मार्शल लॉ लगे या इस तरीके का लगे। अब सबसे बड़ी बात वही है कि जो, अ, नॉर्थ कोरिया है, जो नॉर्थ कोरियंस है, डेमोक्रेट, डेमोक्रेटिक, अ, रिपब्लिक ऑफ कोरिया, जिसको नॉर्थ कोरिया कहते हैं, डीपीआरके, तो अब उसके जो सोल्जर्स हैं वो तो यूक्रेन में लड़ रहे हैं। तो ये जो South Korea के इंटरनल पॉलिटिकल टर्मोइल है ना, ये एक अपॉर्चुनिटी है कि भाई रशिया यूक्रेन वॉर को छोड़ के यहां पे फोकस किया जा सके, है ना, लोग उसको भूल जाएं। डाइवर्जन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उधर चाइना में दुनिया का सबसे बड़ा फेमाइन आया, इधर चाइना ने भारत से उन्नीस सौ बासठ में वॉर छेड़ दिया। सिर्फ डाइवर्जन कि बेसिक मुद्दों पे हटा के कहीं और डाइवर्ट कर दें, राइट। तो अब वही है कि बिल्कुल पॉलिटिकल टर्मोइल क्रिएट होगा, ये लोग क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, मिस इन्फॉर्मेशन वैसे ही फैलाते हैं। नॉर्थ कोरिया में बस एक चीज अच्छी है, वहां हर किसी को पढ़ना है और फिर आर्मी ज्वाइन करनी है या फिर हैकर बनो, हैकर है भाई हैकर, तो इस तरीके से होता है। उसके बाद रिपब्लिक ऑफ कोरिया की भाई सिविल सोसाइटी, भाई यहाँ पे सबकी सब हालत खराब है, आप समझ रहे हो। अब क्योंकि नॉर्थ कोरिया से हम ऑलरेडी बहुत ज्यादा दुश्मनी में है, तो सब वही कह रहे हैं कि भाई इस तरीके की चीजें तो नॉर्थ कोरिया को ज्यादा बढ़ावा देंगी। और जैसे वेलफेयर और लेबर राइट्स है, ऑलरेडी प्रोटेस्ट चल रहे हैं, औरतें वहां पे प्रोटेस्ट कर रही हैं। एक औरत को कल इसलिए मार दिया गया क्योंकि उसने बॉयकट बाल रखे थे, एक औरत को इसलिए वहां पे जान से मार दिया गया कि उसने एक आदमी को इग्नोर किया। तो फोर बी मूवमेंट ऑलरेडी यहां पे कोरिया में चल रहा है, ठीक है। और मार्शल लॉ जो है ना, वो टेंस सिचुएशन में वही कहना, आग में घी का काम करेगी। पब्लिक डिसेंट ज्यादा बढ़ सकता है और ये मान के चलिए कि एक क्रांति आ सकती है, शायद तख्ता पलट हो जाए South Korea में। ये, ये एक पॉसिबिलिटी बनती हुई दिखाई दे रही है। बाकी जो भी होगा हम आपको बताएंगे, बट चीजें अच्छी नहीं है। बाकी आप हमारे कोर्स में आपको बहुत मजा आएगा। Thank you so much.